भारतीय इतिहास के पूरे 101 प्रश्न के संपूर्ण निचोड़ का क्विक रिवीजन आज इस क्लास में देखेंगे। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो साथियों, यही क्वेश्चंस आपके पेपर में फंसेंगे। तो कंप्लीट आपको आज का ये क्लास देख लेना है, क्योंकि साथियों ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस बार आपके पेपर में आपसे पूछे जाएंगे। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study 2.0 YouTube channel पर। तो चलिए फिर अपने इस शानदार सेशन की शुरुआत करते हैं और इतिहास का क्विक रिवीजन करते हैं पूरे 101 प्रश्न सहित। देखते हैं क्वेश्चंस। साथियों पेपर में इतिहास के ये प्रश्न पूछे ना, ऐसा हो ही नहीं सकता है। ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज का ये क्लास देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आपने कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का क्लास आज किया है। देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? अब देखिए अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है यह 10 मई अठारह सौ सत्तावन को शुरू हुई थी उत्तर प्रदेश के मेरठ से। और देखिएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनमें से कौन सा क्षेत्र है जो कि प्रभावित नहीं था, ये पूछा जा रहा है। तो साथियों देखिएगा झांसी तो प्रभावित था, जगदीशपुर भी आपका जो है प्रभावित था, लखनऊ भी प्रभावित था, लेकिन चित्तौड़ जो है ना ये देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में प्रभावित नहीं था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चित्तौड़, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान से देखिए किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा साहू, मराठा शासक साहू के शासनकाल को। करेक्ट आएगा यहाँ option number C. Next question है, poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? तो साथियों देखिए poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? तो याद रखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji ने अपने इसी पुस्तक में धन के निकास के सिद्धांत का विवरण दिया है। याद रखिए करेक्ट आंसर होएगा option number A, Dadabhai Naoroji. आगे देखिए नेक्स्ट है, विजयनगर के साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो साथियों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने मिलकर किया था, ठीक है। और देखिए विजयनगर के साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो याद रखिएगा भूराजस्व। करेक्ट आएगा option number B. Next question है, 19वीं सदी की महानतम पारसी समाज के सुधारक कौन थे? तो 19वीं सदी की महानतम पारसी समाज सुधारक कौन थे? तो देखिए करेक्ट आएगा option number D, Behram ji M Malabari. देखिए ये जो बहराम जी एम मालाबारी हैं ये 19वीं सदी की एक महानतम पारसी समाज सुधारक थे।
आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन की बहन राज्यश्री का विवाह किसके साथ हुआ था? तो साथियों देखिए, हर्षवर्धन की जो बहन थी जिनका नाम था राज्यश्री, इनका विवाह किसके साथ हुआ था? तो करेक्ट आएगा मौखरी नरेश ग्रह वर्मा से। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, मौखरी नरेश ग्रह वर्मा। देखिए आज का ये क्लास बिल्कुल क्विक क्लास है, क्विक रिवीजन है, आप बहुत ही जल्दी सारे क्वेश्चन आंसर पढ़ लोगे। आगे देखिए, राज्य क्षय, हड़प नीति, जब्ती सिद्धांत किसके द्वारा लागू की गई थी? तो देखिएगा राज्य क्षय, हड़प नीति और जब्ती सिद्धांत ये किसके द्वारा लागू की गई थी? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। राइट आंसर आएगा option number D, Lord Dalhousie. देखिए भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान दीजिएगा भक्त तुकाराम जो थे ये जहांगीर के समकालीन थे साथियों। देखिए यहाँ करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी, मुगल शासक जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, पंजाब के हिंदूशाही राजवंश को किसने स्थापित किया था? तो देखिए पंजाब का जो हिंदूशाही राजवंश था इसको कल्लर ने स्थापित किया था। तो ये नाम आपको जिंदगी भर याद रखना है, ठीक है। जब भी ये क्वेश्चन पूछे कि पंजाब के हिंदूशाही राजवंश को किसने स्थापित किया था, तो कल्लर ने। आगे देखिए नेक्स्ट है, करो या मरो का मंत्र किसने दिया था? तो भाई करो या मरो का मंत्र किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने दिया था। कब? तो भारत छोड़ो आंदोलन में। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 1942 में हुई थी गांधी जी की नेतृत्व में। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत का वह संत कौन था जिसने अपना अधिकांश जीवन उत्तर भारत के वृंदावन में बिताया था? तो साथियों देखिए दक्षिण भारत का वह संत जिसने अपना अधिकांश जीवन उत्तर भारत के वृंदावन में बिताया था वो कौन थे? तो भाई निम्बार्क आचार्य। याद रखना ये दक्षिण भारत के एक संत थे, लेकिन इन्होंने अपना अधिकांश जीवन उत्तर भारत के वृंदावन में बिताया था। वृंदावन जो कि यूपी में स्थित है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, अकबर ने दीन ए इलाही ये जो धर्म था इसको किस वर्ष में आरंभ किया था? तो देखिए दीन ए इलाही को अकबर ने पंद्रह ईस्वी में आरंभ किया था। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पंद्रह में। आगे देखिए महाभारत का बांग्ला में अनुवाद बंगाल के किस सुल्तान ने कराया था? तो साथियों महाभारत का बांग्ला में अनुवाद बंगाल के किस सुल्तान ने कराया था? तो देखिए करेक्ट आएगा नुसरत शाह ने। साथियों महाभारत के बारे में आप सभी साथियों को पता ही होगा, ठीक है। अब देखिए महाभारत का जो युद्ध है ये कहाँ पर हुआ था? तो याद रखना ये कुरुक्षेत्र में हुआ था। कुरुक्षेत्र का युद्ध जो कि 18 दिनों तक चला था। याद रखना ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि महाभारत का जो युद्ध है कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र में कितने दिनों तक लड़ा गया था? तो याद रखना 18 दिनों तक, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था कब? विक्रम संवत कब प्रारंभ किया गया था ये आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, तो ध्यान से देखिएगा। विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो अंठावन ईसा पूर्व में। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों से डेढ़ लाख रुपये मुआवजा के तौर पर वसूल किए थे? भाई वह मुगल बादशाह कौन था जिन्होंने अंग्रेजों से डेढ़ लाख रुपया मुआवजा के तौर पर वसूल किया था उस समय के? तो याद रखिए करेक्ट आएगा औरंगजेब। औरंगजेब याद रखिए करेक्ट आएगा यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी। औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता था क्योंकि ये खुली आंखों से सोते थे। और औरंगजेब जो है ना साथियों, देखिए औरंगजेब जो है ये मुगल साम्राज्यों में सबसे क्रूर एक शासक था, याद रखना। औरंगजेब ने ही गुरु तेग बहादुर का वध करवाया था। और औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो याद रखिएगा बीना। ये सब क्वेश्चंस पूछा जाता है। आगे देखिए, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कराया था कृष्ण प्रथम ने। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, कृष्ण प्रथम। आगे देखिए, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई? तो अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई थी? तो देखिए करेक्ट आएगा जफर खां का, option number A Zafar Khan. Next question है, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो भाई सारनाथ में गौतम बुद्ध का प्रथम प्रवचन जो है वो क्या कहलाता है? तो याद रखिए धर्म चक्र प्रवर्तन, ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। महाभिनिष्क्रमण किस घटना को कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध का गृह त्याग, यानी जब उन्होंने घर त्याग किया था। महापरिनिर्वाण किसको कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध की मृत्यु को, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विट्ठल स्वामी का मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो भाई विट्ठल स्वामी का मंदिर जो है वो विष्णु जी को समर्पित है, यानी विट्ठल के रूप में विष्णु जी को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा, विट्ठल के रूप में विष्णु जी को। आगे देखिए, मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला किस संप्रदाय का अनुयायी था? ध्यान से देखिए, मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला बादशाह ये किस संप्रदाय का अनुयायी था? याद रखिएगा साथियों, शिव नारायण संप्रदाय का। ऑप्शन नंबर ए राइट है। किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो याद रखिए किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है? तो भाई राष्ट्रकूट का। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक अगर पूछे तो दंती दुर्ग, याद रखिएगा। किस शासक ने कलिंजर के अजय दुर्ग का निर्माण कराया था? तो भाई अजय दुर्ग का या अजय दुर्ग का निर्माण किसने कराया था? तो धंगदेव ने। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी धंगदेव। निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं थी? तो देखिए मगध साम्राज्य की राजधानी इनमें से कौन सी एक नहीं थी ये पूछा जा रहा है। तो गिरिब्रज, राजगिरी और पाटलिपुत्र तीनों ही मगध साम्राज्य की राजधानी थी। कौशाम्बी मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं थी। आगे देखिए, धार्मिक कविताओं का संकलन जो है कुरल, ये किस भाषा में है? तो साथियों धार्मिक कविताओं का संकलन है कुरल और ये किस भाषा में लिखा गया है? तो याद रखिए तमिल भाषा में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, तमिल। नेक्स्ट है, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो ध्यान से देखिए, उत्तर वैदिक संस्कृति का काल जो है ये किसे माना जाता है? तो 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व को। देखिए कौन से सुल्तान की मृत्यु अफगानपुर यानी तुगलकाबाद में लकड़ी से बने स्वागत भवन के गिरने से हुई थी? तो याद रखिए करेक्ट आएगा ग्यासुद्दीन तुगलक का, ऑप्शन नंबर बी। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहास के पिता की पदवी सही अर्थों में निम्न में से किससे संबंधित है? तो साथियों इतिहास के पिता की पदवी जो है ये सही अर्थों में निम्न में से किससे संबंधित है? तो याद रखना करेक्ट आएगा हेरोडोटस। इतिहास का पिता, फादर ऑफ हिस्ट्री किसको कहा जाता है? तो हेरोडोटस को। आगे देखिए कृष्णदेव राय ये कहाँ के राजा थे?
तो साथियों कृष्णदेव राय जो है ये विजयनगर साम्राज्य के राजा थे। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी विजयनगर साम्राज्य। किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया था? तो देखिए किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया था? तो हुमायूं ने। और अगर आपसे पूछे कि आ, मुगल साम्राज्य की पुनः स्थापना किसने की थी, तो भी याद रखना हुमायूं ने। पंद्रह सौ पचपन छप्पन में इन्होंने मुगल साम्राज्य की पुनः स्थापना की थी, है ना। वैसे मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर ने की थी 1526 में, याद रखिएगा। होयसला स्मारक पाए जाते हैं कहाँ? तो देखिए होयसाल स्मारक जो है ये कहाँ पाए जाते हैं? तो याद रखिए हलेबीड और बेलूर में, यानी राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी हलेबीड और बेलूर। वर्ष 1914 ईस्वी में केरल में नायर सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो साथियों 1914 ईस्वी में केरल में नायर सोसाइटी की स्थापना की थी पजनाथ पिल्लई ने। अब यहाँ आपका दो क्वेश्चन बनता है, अगर आपसे पूछे नायर सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी तो याद रखना केरल में। कब हुई थी? तो 1914 में। किसने की थी? तो पजनाथ पिल्लई ने। चलिए आगे देखिए नेक्स्ट है, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? तो साथियों सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था धर्मपाल ने, पाल वंश के शासक धर्मपाल। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो ध्यान से देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सैयद अहमद खान ने की थी। Option number A Syed Ahmad Khan. Next है, चंगेज खां के अधीन मंगलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो साथियों देखिएगा चंगेज खां के अधीन मंगलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो इल्तुतमिश के। राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी इल्तुतमिश। राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? यानी बीरबल का वास्तविक नाम क्या था ये पूछा जा रहा है, तो याद रखना करेक्ट आएगा महेश दास। ठीक है, बीरबल का ये वास्तविक नाम था महेश दास। महेश दास को ही राजा बीरबल की उपाधि दी गई थी। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, जिसको दसराज युद्ध के नाम से जाना जाता है, ये किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो देखिए करेक्ट आएगा परुष्णी नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते थे? तो साथियों मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र को किस शासक ने पहली बार जीता था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। Option number D Chandragupta Maurya. डचों को भारतीय व्यापार से अलग करने में कौन सफल रहे? यानी डचों को भारतीय व्यापार से किसने अलग किया था? तो याद रखिए अंग्रेजों ने। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी अंग्रेज। नेक्स्ट है शेरशाह के बचपन का नाम क्या था? यानी शेरशाह सूरी जो थे उनके बचपन का नाम क्या था ये पूछा जा रहा है। तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा फरीद खां। याद रखिएगा फरीद खां यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी को याद रखना है। आगे देखिए निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? यानी इनमें से कौन से नेता है जो कांग्रेस के गरम दल के थे? तो देखिए करेक्ट आएगा option number A Aurobindo Ghosh. Next question है, डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर कौन बना था? तो भाई डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर बना था गोडहू। करेक्ट है साथियों ऑप्शन नंबर ए गोडहू याद रखना। निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? याद रखिएगा मौलवी अहमदुल्ला शाह। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए मौलवी अहमद अहमदुल्ला शाह, याद रखिएगा।
मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो साथियों देखिए मोहनजोदड़ो को किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? याद रखिएगा मृतकों का टीला, ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिए भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो साथियों याद रखना भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया था? तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी? तो भाई देखिए आर्य मृद देखिए पॉटरी के से इनको तो जानकारी थी, आभूषण के बारे में भी इनको जानकारी थी, बाढ़ईगिरी के बारे में भी इनको जानकारी थी, लोहा या लोहारगिरी से अनभिज्ञ थे, यानी लोहा के बारे में इनको जानकारी नहीं थी। किनको? तो आर्यों को। याद रखना आर्य भारत में मध्य एशिया से आए थे। आगे देखिए औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ जो है नुस्खा ए दिलकुशा, इसके रचनाकार कौन है? तो भाई औरंगजेब कालीन ऐतिहासिक ग्रंथ नुस्खा ए दिलकुशा के रचनाकार कौन है? तो याद रखिए भीमसेन सक्सेना कायस्थ। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? तो देखिए गांधी जी की मृत्यु पर यह कथन किसने कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। इंडियन अनरेस्ट का लेखक कौन था? यानी इंडियन अनरेस्ट पुस्तक के लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा Valentine Chirol, option number D. Next question है वर्ष अठारह में कलकत्ता में मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो साथियों देखिए अठारह में कलकत्ता में मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिए अब्दुल लतीफ ने। करेक्ट आएगा option number A Abdul Latif. Muslim League की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? तो देखिए मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? तो सलीमुल्लाह को। याद रखिए सलीमुल्लाह खां को। इन्होंने उसने 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। आगे देखिए बौद्ध, जैन एवं ब्राह्मण धर्म में कौन सी धारणा एक जैसी है? यानी बौद्ध धर्म, जैन धर्म और ब्राह्मण धर्म, इन तीनों धर्मों में कौन सी एक धारणा है जो बिल्कुल एक जैसी है? तो याद रखिएगा कर्मवाद का सिद्धांत, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए भारत में या फिर भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाला जो शब्द है सत्यमेव जयते, ये किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो देखिए करेक्ट आएगा मुंडक उपनिषद से, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी है? तो भाई अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त होने वाली भाषा है प्राकृत। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी प्राकृत, याद रखना। चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? तो देखिए चित्रा उपन्यास के लेखक कौन है? याद रखिए Rabindranath Tagore, option number C. Sher Shah की महानता का द्योतक क्या है? तो देखिएगा शेरशाह सूरी का महा शेरशाह सूरी की महानता का द्योतक है प्रशासनिक सुधार। इन्होंने प्रशासनिक सुधार कराया था, ऑप्शन नंबर सी। तीन क्रमों या वर्गों में तीन लोक को माप लेने के कारण किसको उपक्रम कहा गया है? तो साथियों उपक्रम किसको कहा गया है, किस देवता को? तो विष्णु जी को। यह भी करेक्ट आएगा option number D Vishnu. Prithviraj Vijay का लेखक कौन था? देखिए पृथ्वीराज विजय पूछे तो जैनक आपको आंसर करना है, और अगर पृथ्वीराज रासो पूछे कि पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है तो चंद्रबरदाई करेक्ट होगा, दोनों याद रखना। वैसे इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जैनक।
बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? बक्सर का युद्ध साथियों सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था। इस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो शाह आलम द्वितीय, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। परिशिष्ट पर्व जो कि जैन धर्म से संबंधित रचना है, इसके रचयिता कौन है? तो परिशिष्ट पर्व के रचयिता कौन है? याद रखिए हेमचंद्र, करेक्ट आएगा option number C Hemchandra. Anand Math के लेखक कौन है? तो देखिए आनंद मठ के लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी। ये जो आनंद मठ है साथियों, यहीं से जो हमारा राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, उसको लिया गया है, याद रखिएगा। आगे देखिए हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? अब हड़प्पावासी जो हैं इनमें से किस किससे परिचित नहीं थे? तो सोना, चांदी, तांबा, कांसा, टीन एवं सीसा से तो परिचित थे, लोहा से परिचित नहीं थे। यहाँ भी आंसर होगा लोहा। किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था? तो साथियों मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था सरोजिनी नायडू ने, option number A Sarojini Naidu. Chandragupta द्वितीय के काल में विद्या, कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? तो देखिए करेक्ट आएगा Ujjain, option number C. Next question है देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन है? तो देव समाज का संस्थापक कौन था? तो शिव नारायण अग्निहोत्री, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? तो साथियों राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक थे शिव दयाल साहब, राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी शिव दयाल साहब, याद रखिएगा। आगे देखिए आईने अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति है, ये निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो अबुल फजल के द्वारा, करेक्ट आएगा option number A. The economic history of India के लेखक कौन है? तो देखिए the economic history of India के लेखक कौन है? याद रखिएगा रमेश चंद्र दत्त, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासनकाल में उत्पन्न हुई थी? तो साथियों देखिए जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासनकाल में उत्पन्न हुई थी? तो भाई औरंगजेब के समय में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा। चोल काल में कड़ीमे का अर्थ क्या था? यानी चोल काल में कड़ीमे क्या, कड़ीमे क्या होता था? तो भाई कड़ीमे का अर्थ था भूराजस्व लगान, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आगे देखिए थियोसोफिकल आंदोलन की गतिविधियों का भारत में व्यापक रूप से फैलाने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा एनी बेसेंट। अगर आपसे पूछे थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना भारत में किसने की थी, तो एनी बेसेंट ही आंसर करना है। अकबर ने किसे, देखिए कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी? तो भाई अकबर ने किसको कंठाभरण वासी विलास की उपाधि दी थी? याद रखिएगा तानसेन को, जो कि अकबर के समय में एक महान संगीतकार थे। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ हुई थी? साथियों देखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी थट्टा में, option number A Thatta correct आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम क्या था? तो देखिए अलाउद्दीन खिलजी का मूल नाम था अली गुरसप्पा। देखिए अलाउद्दीन खिलजी जो अपने आप को सिकंदर सानी यानी द्वितीय सिकंदर कहता था, अपने आप को याद रखना।
चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ है? तो साथ ही चौरी चौरा की घटना 1922 में हुई थी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर एक गोरखपुर। निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? तो भाई इनमें से वो कौन से शासक हैं जिसका काल संगमरमर का काल कहलाता है? याद रखिएगा करेक्ट आएगा शाहजहां के काल को, option number B. Ramakrishna Mission का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने और इसका मुख्यालय है बेलूर में। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए बेलूर। अगला क्वेश्चन है, किस पुस्तक में कृष्णदेव राय द्वारा अपनाए गए राजनीतिक प्रशासनिक सिद्धांतों का वर्णन मिलता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अमुक्त माल्यद में। ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा अमुक्त माल्यद। हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो साथियों देखिए हड़प्पा सभ्यता जो थी ये कांस्य युगीन थी, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा कांस्य युग की। आगे देखिए नेक्स्ट है, सर्वप्रथम शून्यवाद या शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक का नाम क्या है? तो सर्वप्रथम शून्यवाद का प्रतिपादक करने वाला या प्रतिपाद करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? तो याद रखिएगा Nagarjuna, option number C Nagarjuna correct आएगा। किसने भक्ति के क्षेत्र में शूद्रों को भागवत दर्शन व मोक्ष का अधिकार देकर उन्हें इस्लाम धर्म स्वीकार करने से रोका था? तो याद रखिए करेक्ट आएगा साथियों रामानुजाचार्य ने। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। अंग्रेजी देखिए अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए बिहार। आगे देखिए भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो साथियों देखना भीमबेटका ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भाई गुफाओं के शैल चित्र के लिए। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। रेल विभाग के पृथक रूप से रेलवे बजट कब आरंभ हुआ था? यानी अलग से रेलवे रेलवे बजट कब से पेश हुआ, पेश होना शुरू हुआ था? तो 1925 में, याद रखना। और इसको मिला कब, वापस मिला कब, कब मतलब कि देखो अभी इसको वापस मिला लिया गया है, तो किस वर्ष वापस मिलाया गया था? तो 2016-17 में, याद रखिएगा। अरुण जेटली जिस वक्त भारत के वित्त मंत्री थे, ठीक है। आगे देखिए ब्रह्मा सत्य है और जगत मिथ्या, भ्रम या माया है, यह किसकी उक्ति है? तो साथियों ये शंकराचार्य की उक्ति है, ऑप्शन नंबर ए शंकराचार्य। सुल्तान बनने से पूर्व किसका नाम जॉन खां था? तो सुल्तान बनने से पूर्व किसका नाम जॉन खान था? तो याद रखिए मोहम्मद बिन तुगलक का, ऑप्शन नंबर बी। किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी? अब यहाँ दो क्वेश्चन बनता है कि पद्मावत की रचना किसने की थी? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने। और किसके समय में की थी? तो याद रखिए शेरशाह सूरी के समय में, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो साथियों देखिए शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे Guru Ramdas, option number A correct हो जाएगा। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन जो है ये किस योजना के तहत? तो माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा।
पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्यदेव मंदिर के निर्माता कौन थे? तो देखिए कोणार्क मंदिर <coughs> जो कि सूर्य मंदिर है, ये साथियों पुरी में स्थित है, उड़ीसा के पुरी में, जिसका निर्माण कराया था नरसिंह प्रथम ने। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, नरसिंह प्रथम। निम्नलिखित में से कौन अपने आप को ईश्वर का अभिशाप कहता था? तो करेक्ट आएगा चंगेज खां, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसने सुबह आज़ादी नामक कविता लिखी है? तो सुबह आज़ादी नामक कविता फैज अहमद फैज ने लिखी है। राइट है साथियों ऑप्शन नंबर बी। महावीर की माता कौन थी? ध्यान से देखिए, महावीर की माता थी त्रिशला। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, पल्लवों की राजभाषा क्या थी? तो भाई पल्लव शासकों की राजभाषा थी Sanskrit. Option number A Sanskrit right है। आगे देखिए, आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज कौन है? तो भाई आधुनिक मानव के हाल का पूर्वज कौन है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा क्रो मैग्नन मनुष्य, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, मद्रास यूनियन 1918 की स्थापना किसने की थी? तो मद्रास यूनियन की स्थापना 1918 में हुई थी और किसने की थी? तो बीपी बाडिया ने। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। नौवीं सदी में भारत आए अरब यात्री जो थे सुलेमान, इन्होंने किस साम्राज्य को रूहमा कहकर संबोधित किया था? तो देखिए करेक्ट आएगा पाल साम्राज्य को, ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए, राजेंद्र चोल द्वारा किए गए बंगाल अभियान के समय बंगाल का शासक कौन था? तो याद रखना करेक्ट आंसर हो जाएगा महिपाल प्रथम, option number D. Next question देखिए, जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण कहाँ से मिलता है? तो देखिए जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण दिलवाड़ा में मिलता है, दिलवाड़ा जो कि राजस्थान में स्थित है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चीनी यात्री को वर्तमान शाक्य मुनि एवं यात्रियों में राजकुमार कहा जाता है? साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप सभी पढ़े होंगे। आपको मैं इतना हिंट दे देता हूं कि ये जो चीनी यात्री, ये जो आपको तीन चीनी यात्री दिख रहे हैं, इनमें से वो है जो कि हर्षवर्धन के समय में भारत आए थे। अब हर्षवर्धन के समय में इनमें से कौन से चीनी यात्री भारत आए थे, वही इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और उन्हीं को वर्तमान शाक्य मुनि और यात्रियों में राजकुमार भी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने सबसे बड़ा योगदान दिया था? तो देखिए बी आर अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने सबसे बड़ा योगदान दिया था? तो याद रखना करेक्ट आएगा बड़ौदा के महाराजा ने, option number A correct answer हो जाएगा। अंतिम क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था को किसने स्थापित किया था? तो साथियों याद रखिए महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था को किसने स्थापित किया था? तो वासुदेव बलवंत फड़के ने। करेक्ट आएगा यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी। साथियों टोटल 101 क्वेश्चंस जो है आपको इस क्लास में कराएं, क्विक रिवीजन आपको कराया है इतिहास के, और ये इतिहास यानी इंडियन हिस्ट्री के वो क्वेश्चंस थे जो कि परीक्षाओं में पूछे जाएंगे आपसे 100%। तो क्लास को लाइक जरूर करना और कम से कम अपने 5 दोस्तों को साथियों जरूर शेयर करना, क्योंकि देखिए जब आप क्लास शेयर करते हैं तो दूसरों का भला करते हैं, जो दूसरों का भला करता है उसके साथ भी हमेशा भला ही होता है। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। क्लास को लाइक जरूर कर देना, नए साथी अगर कोई है चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।